हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रितु और आप सभी का स्वागत है Indian cooking channel RituRaoMyRecipes में। और आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी, चटपटी सी और तीखी सी ये रेसिपी, और ये है methi vadi की रेसिपी। ये बहुत ही खस्ता बनती है, अंदर से इसका बिल्कुल खस्तापन आप देख सकते हैं, बेहद खस्ता बनता है और बहुत ही टेस्टी रहती है। इसका जो टेस्ट है ये चटपटा सा है, तीखा सा है और ये नमकीन सा है। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट है इसका और इसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकती हैं। तो एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर करके रखना है। और ये तो इस वक्त में जो फेस्टिवल सीजन आता है तो ये मार्केट में सबसे ज़्यादा डिमांड पे होती हैं, इसलिए सोचा ये इजी सी रेसिपी आपके साथ में शेयर करूं जो मार्केट में डिमांडिंग है। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ हमने एक बड़ा सा बर्तन लेना है, इसमें रख देंगे स्टीनर और हमें छान लेना है Maida. तो जब भी आप कोई रेसिपी बनाते हैं, चाहे आप बेसन से बनाएं या मैदे से बनाएं, उसे छाने ज़रूर, क्योंकि ये छानने से ना हमें जो टेक्सचर मिलता है ये बहुत ही अच्छा टेक्सचर मिलता है, एकदम स्मूथ सा टेक्सचर मिलता है। इसलिए जब भी आपने Maida या बेसन लेना है तो उसे ज़रूर छान लेना है। ये बहुत ही अच्छी टिप्स है, इसे ज़रूर याद रखें आप। तो हमने सारे मैदे को अच्छे से छान लिया है। अब इसमें डालेंगे मसाले। तो हमने डालना है नमक, मैंने नमक एक चम्मच लिया है। अब डालेंगे काला नमक जो हमने एक चौथाई चम्मच से थोड़ा ज़्यादा लिया है। अब डालेंगे Ajwain, Ajwain एक चम्मच ली है और इसे अच्छे से क्रश करके डालना है, इससे स्वाद अच्छा आता है। डाल दिया एक चम्मच हमने Til और डालना है यहाँ पे एक चौथाई चम्मच कूटी हुई काली मिर्च को, इससे अच्छा टेस्ट आता है। और अब डाल देंगे एक चम्मच Dhaniya powder, एक बड़ा चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि ये तीखी सी रहती है, methi vadi जो होती है ना ये काफ़ी अच्छी तीखी रहती है। और साथ में डाल देंगे हल्दी एक चौथाई चम्मच। यहाँ हमने साबुत ज़ीरा यूज़ नहीं किया है तो Jeera powder लिया है एक चम्मच और डाल देंगे Kasuri methi. तो यहाँ अगर आप ताज़ी methi यूज़ करना चाहते हैं तो उस methi के पत्तों को आपने बारीक बारीक काट लेना है और उसके बाद में इसे थोड़े से तेल में सौटे कर लेना है, जिससे उसका जो पानी वाला मॉइस्चर होता है ना वो कम्प्लीटली ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि हमें लंबे समय तक methi vadi स्टोर करनी होती है तो वो सौगी नहीं होंगी अगर आपने ताज़ी methi यूज़ इस तरीके से की। तो इस टिप्स को ज़रूर याद रखें। और हमने methi को भी अच्छे से क्रश कर लिया, यानी Kasuri methi को हमने क्रश करके डाला है और सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि हम इसमें मोयन देंगे और मोयन जब देते हैं तो Kasuri methi ऊपर अगर रहती है तो ये जल जाती हैं, इसलिए अच्छे से मिक्स कर लिया इंग्रेडिएंट। अब हमने यहाँ लिया है घी। तो घी को हमने हल्का सा गर्म करना है, यानी हमने सिर्फ मेल्ट होने के लिए उसे गर्म किया और मेल्ट करके डालना है। अब तेल जो है ये थोड़ा कड़ा सा गर्म करना है। तो हमने जो घी लिया था वो एक चम्मच लिया था और एक बड़ा चम्मच हमने तेल लिया है। तो तेल भी अच्छे से कड़ा गर्म करके डाला और सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करना है। तो हमने किसी चीज़ की मदद से ही इसे मिक्स करना है क्योंकि तेल अच्छा कड़ा गर्म था और जब ये ठंडा सा होता है तो हाथ से मिक्स करेंगे। तो इसे हमने मसलते हुए मिक्स करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो जाते हैं और जो टेस्ट होता है ये बहुत अच्छा आता है, कच्चा टेस्ट नहीं रहता है, इसलिए हमने हाथ से मसलते हुए इसे मिक्स किया। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक हमें डो तैयार करना है। तो डो जो होता है ये हमें जैसे पूड़ी के लिए लगाते हैं बस वैसे ही हमें इसे लगाकर रेडी करना है। तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हैं और डो तैयार करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा जो डो है यह हमने बनाकर रेडी कर लिया है। तो इसे आपने कम से कम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मसलना है और अब इसे हम रख देंगे रेस्ट करने के लिए। तो इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए हमने ढक कर रख देना है। तो पंद्रह से बीस मिनट के बाद में आप देख सकते हैं डो अच्छे से रेस्ट कर लिया है, सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से फूल जाते हैं अंदर और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए इसे रेस्ट करने रखते हैं। और अब इसकी लोई काट लेंगे। तो हमें थोड़े बड़े-बड़े से पेड़े काट लेना है क्योंकि हम जो लोई है, सॉरी ये जो रोटी है ये हम थोड़ी मोटी साइज़ की बेलते हैं, इसलिए हमने लोई भी थोड़ी मोटी साइज़ की लेनी है। तो यहाँ हम इसे अच्छे से बेल लेते हैं, थोड़ा मोटा सा बेलना है, पतला सा बिल्कुल नहीं बेलेंगे। तो यहाँ आप इसका थिकनेस देख सकते हैं, हमने इतनी थिक रखी है और अब इसे हम काट लेंगे। तो इसे स्क्वायर शेप में काटना है क्योंकि हमें जो methi Vadi है ये लंबी लंबी सी काट लेते हैं स्ट्रिप्स में, इसलिए हमें इसका चौकोर आकार होना चाहिए। तो यहाँ हमने चौकोन सा आकार कट कर लिया है और अब इसकी लंबी लंबी से हम स्ट्रिप्स कट करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसकी मोटाई हमने कितनी रखी है और आपने चौड़ाई भी देखी है इसकी, तो आप देख सकते हैं हमने अब इसे तीन इसमें कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रिप्स है ये हमने थोड़ी मोटी सी रखी है और चौड़ी सी रखी है क्योंकि जो methi Vadi मार्केट वाली होती हैं वो इसी तरीके से चौड़ी और मोटी सी होती हैं। तो हमने सारी वड़ियाँ इसी तरीके से कट कर ली हैं। तो इसकी मोटाई मैंने एकदम बहुत ज़्यादा पतली नहीं और बहुत ज़्यादा मोटी नहीं, इस तरीके से रखी है। और साइड में तेल भी गर्म करने रखा। तो तेल जो है ये हमें नॉर्मल सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है क्योंकि हमें इसे अंदर से भी अच्छे से खस्ता होने तक के फ्राई करनी होती हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर ही आपको इसे फ्राई करना है। तो हमने एक एक करके वड़ी डाल दी है। अगर आप एक साथ भी थोड़ी सी वड़ी डाल देते हैं तो ये एक दूसरे से चिपकेगी नहीं क्योंकि हमने इसे मोयन दिया है। तो अभी इसे हम फ्राई करते हैं। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है।
तो इसे लगातार इसी तरीके से चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। तो शुरू में एकदम से नहीं चलाएं, थोड़ा फ्राई होने दें, उसके बाद में ही इसमें स्पैचुला आपने चलाना है ताकि ये जो है ये ऊपर नीचे अच्छे से पूरी तरीके से क्रिस्प हो जाए। तो ये अंदर से भी अच्छे से खस्ता बन जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं जब ये अंदर से भी अच्छे से पक जाती हैं तो ऊपर फ्लोट होना शुरू होती हैं, एकदम लाइट वेट हो जाती हैं। और जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो हम इसे निकाल लेंगे और बाकी वड़ियाँ भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो सारी वड़ियाँ हमने इसी तरीके से फ्राई कर ली हैं। अब इसे बड़े से बर्तन में डाल देंगे और अब इसे हम एक चटपटा सा टेस्ट देंगे। तो यहाँ हमने लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच ली है, काला नमक एक चौथाई चम्मच और Chat masala एक चौथाई चम्मच लिया और सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा स्प्रिंकल करेंगे जिससे ये जितनी भी हमने methi Vadi बनाई है ये अच्छे से कोट हो जाएगी। और इसे हमने इसी तरीके से थोड़ा सा फ्लिप करना है जिससे ये जो जितने भी हमने ड्राई मसाले डाले हैं ये अच्छे से कोट हो जाएंगे इसमें। तो ये रेडी हो गई हैं। अब इसे हमें कम्प्लीटली ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद में ही इसे सर्व करना है ताकि ये जो अंदर से जो खस्तापन होता है वो भी पूरे अच्छे से आ जाएगा। और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के भी रख सकते हैं, तो ये लंबे समय तक भी चलेंगी। तो आप ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपके फीडबैक का वेट रहता है ताकि मैं और भी नई रेसिपीज़ बना सकूं, तो ज़रूर दीजिएगा। और रेसिपी कैसे लगी ये मुझे ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then bye and thank you for watching. तो रेसिपी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।